हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं हूं sudhirpandey और आप देख रहे हैं 100timeseducation the branch of knowledge. तो बच्चों, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं MTP, मतलब Medicalterminationofpregnancy, मतलब चिकित्सकीय हमारे पास सगर्भता समापन, मतलब चिकित्सा के द्वारा हम लोग क्या होता है सगर्भता, मतलब pregnancy को कैसे एबॉर्ट कर सकते हैं, जिसे हम लोग कॉमन भाषा में abortion कहते हैं। तो हम लोग बेटा इसको जो है पूरी डिटेल में देखने वाले हैं। ncert के बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। बोर्ड एग्जाम में तो ये पक्का आता है और नीट के लिए इसमें न जाने कितने जो है क्वेश्चन बनते हैं। तो इस समय जो है ये आता है चैप्टर नंबर 3 में, जिसको हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है Reproductive health, मतलब जनन स्वास्थ्य। तो जनन स्वास्थ्य में हम लोग 50% तक जो है बेटा कर चुके हैं। अब हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं कि MTP मतलब Medical terminationofpregnancy क्या होती है। तो चलिए हम लोग वीडियो को चालू करते हैं ताकि क्या है यूट्यूब पे कम से कम समय लगे और जो प्योर आइटम है उसी को हम लोग पूरा क्या है निचोड़ निचोड़ के क्या है पढ़ लें। ज़्यादा इधर उधर का पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अपना सिलेबस पढ़ने की ज़रूरत है। आपसे बार बार कहता हूँ, हर चीज़ का एक सिलेबस होता है बेटा। अगर आप अपना सिलेबस पहचान गए और जो है बेटा आपने उसको पढ़ लिया तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। तो नीट और जो है बोर्ड एग्ज़ाम वाले तो इसको ज़रूर ज़रूर देखें। साथ में जो होता है जो टीजीटी और पीजीटी वाले हमारे फ्रेंड्स लोग हैं उसको भी, उनको भी ये वीडियो क्या है देखनी चाहिए। तो आइए बच्चों देखते हैं MTP, जिसका नाम है Medicalterminationofpregnancy. हिंदी में हम लोग इसे कहते हैं चिकित्सकीय सगर्भता समापन। सगर्भता का मतलब जो गर्भता होती है, जो गर्भ होता है, उसका हम लोग कैसे समापन कर सकते हैं, उस गर्भ को कैसे हटा सकते हैं, जिसे आम भाषा में हम लोग abortion कहते हैं, हिंदी में गर्भपात कहा जाता है। तो बच्चों जब ऐच्छिक गर्भपात होता है, ऐच्छिक मतलब अपनी इच्छा से हम क्या है उसका समापन करते हैं, तब उसे हम लोग MTP कहते हैं, Medical terminationofpregnancy. अब मेडिकल इसलिए इसमें लिखा है कि मतलब ये क्वालिफाइड डॉक्टर या क्वालिफाइड नर्स के द्वारा जो होता है किया जाता है। अगर आप जो है इलीगल तरीके से गांव की किसी दाई से या खुद से या क्या होता है पिल्स वगैरह के द्वारा बेटा है बच्चे को एबॉर्ट करेंगे तो वो क्या हो सकता है, माँ के लिए खतरे की घंटी हो सकती है, यहाँ तक कि जान भी जा सकती है। बहुत सारे ऐसे केसेज हो चुके हैं, अभी हम लोग उसके बारे में आगे बात करेंगे। तो आइए देखते हैं अब हमारे पास क्या टर्म है बेटा ना। इंटेंशनल, इंटेंशनल मतलब हमारे पास जानते हैं इच्छा से ना, अपनी स्वतंत्र इच्छा से। और बेटा क्या होता है वॉलेंट्री, क्या होता है termination of pregnancy. Voluntary termination मतलब ऐच्छिक क्या होता है सगर्भता समापन ऑफ pregnancy बिफोर क्या होता है फुल टर्म, कॉल्ड क्या होता है Medicalterminationofpregnancy ना। इसी को बेटा क्या होता है हम लोग इंड्यूस्ड क्या है abortion भी कहते हैं। induced abortion का मतलब प्रेरित क्या होता है गर्भपात, मतलब अपनी इच्छा से हमने गर्भपात को प्रेरित किया है कि हमारा गर्भपात हो जाए। गर्भपात कभी कभार ऐसा हो जाता है कि आपकी इच्छा नहीं थी, आप चाहते थे कि आपका बेबी हो, किसी कारणवश स्वास्थ्य क्या है सही न होने की वजह से क्या होता है गर्भपात हो जाता है, तो उसे हम क्या होता है MTP नहीं कहेंगे, उसे हम जो होता है इंड्यूस्ड क्या होता है abortion नहीं कहेंगे। मतलब आपने प्रेरित नहीं किया है, आपकी इच्छा नहीं थी, वो किसी कारणवश क्या है हो गया था, तो उसे केवल गर्भपात कहा जाता है। लेकिन जब हम गर्भ सगर्भता का, जब हम pregnancy का ना अपने इच्छा से बेटा क्या होता है अंत करते हैं, उसका समापन करते हैं, तब उसे हम मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ pregnancy या बेटा inducedpregnancy कहते हैं। तो यहाँ पे लिखा ना इंटेंशनली, आपके क्या है, आपका इंटेंशन क्या था, उद्देश्य हमारे पास ना और वॉलंटरी दोनों एक ही बात हुई। तो कब, before full term, before full term मतलब गर्भधारण न गर्भावस्था पूर्ण होने से पहले, ध्यान से बच्चे सुन लीजिए, गर्भावस्था पूर्ण होने से पहले न ऐच्छिक न सगर्भता समापन को ही MTP medical termination of pregnancy मतलब चिकित्सकीय सगर्भता समापन कहते हैं। इसका दूसरा नाम ही हमारे पास क्या है बेटा, induced abortion कहा जाता है, मतलब प्रेरित गर्भपात कहा जाता है। तो आप इसका फुल फॉर्म भी पूछा गया है कि MTP का मतलब क्या होता है, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ pregnancy. क्या है नियरली, नियरली क्या होता है 45 टू 50 मिलियन, सॉरी हमने मिलियन में बोला था, ये करोड़ में हो जाएगा। 45 टू क्या है 50 मिलियन, लगभग ये अगर बदलें बेटा करोड़ में तो लगभग क्या है साढ़े चार से पाँच क्या होता है करोड़ एम टी पीज़ क्या होती है परफॉर्म इन क्या होता है अ ईयर, एक साल में महाराज कितना 45 से 50 है मिलियन। और अगर आपके क्या है बोर्ड एग्जाम में, यूपी बोर्ड के एग्जाम में पूछेंगे तो करोड़ में पूछेंगे, तो 4.5 से लेकर के 5 करोड़ क्या होता है MTP हर साल क्या हो जाता है की जाती है ना। ये कितना है ओवरऑल प्रेगनेंसीज का, जितना पूरा जो होता है साल भर में पूरे वर्ल्ड में महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं उसका एक बटे पाँचवा भाग है। कितना बेटा, 1/5 क्या होता है पार्ट ऑफ ऑल कन्वेंस क्या है pregnancy होती, क्या MTP होता है। चलिए तो देखते हैं कितना बेटा 45 से 50 मिलियन, मतलब इसी को हम चार साढ़े चार से पाँच करोड़ MTP परफॉर्म होती है कितने एक साल में, विच आर देखिए 1/5 क्या होता है बेटा, 1/5 ऑफ टोटल नंबर ऑफ न कंसीव्ड pregnancy इन क्या है अ ईयर, मतलब एक साल में जितनी भी pregnancy धारण की जाती है, जितनी भी pregnancy होती है उसका एक बटे पाँचवा भाग क्या होता है MTP के द्वारा ख़त्म कर दी जाती है वो pregnancy.
और इसको आप गलत मत समझिए, ये ज़रूरी है, इसका बहुत बड़ा रोल भी है MTP का। किसमें? पॉपुलेशन कंट्रोल में। सोचो जितने लोग जो होते हैं गर्भधारण हो रहा था महिलाओं का, उसका एक बटे पाँचवां हिस्सा MTP के द्वारा ही क्या होता है, ख़त्म कर दिया जाता है। और क्यों ख़त्म कर दिया जाता है, इसके भी कारण है, इसके भी बेटा कंडीशंस हैं कि कौन कर सकता है कौन नहीं कर सकता है। तो आइए हम लोग देखते हैं। तो बेटा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमारे पास क्या होता है, legalised MTP. Government of India जो भारत सरकार है उसने लीगल माना है, मतलब कानूनी तौर से इसको मान्यता दे दी गई है इन 1971, 1971 में ना, विद क्या है तो some restrict condition to avoid क्या है, मिस यूज। मतलब इंडिया में ये बताइए MTP हमारे पास लीगल है कि इलीगल? लीगल है भैया, और 1971 से ही लीगल है। मतलब आप जो है abortion अपनी इच्छा से करवा सकती हैं, आप चाहे मैरिड हो चाहे अनमैरिड हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम लोगों को यही क्या होता है बेटा, जानकारी नहीं है। अनमैरिड लड़की भी अपनी इच्छा से जो है abortion करवा सकती है बिना किसी डर के, क्योंकि ये लीगल माना जाता है। उसका वो अधिकार है कि अगर लड़की क्या है, मैरिड नहीं है, तो आखिर वो बच्चे जब पैदा करेगी तो हमारे समाज में जो होता है उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। उसको जो होता है बेटा लालन पालन पोषण के लिए क्या होता है, उसको धन की ज़रूरत होती है ना, देखभाल करने के लिए केयरिंग की ज़रूरत होती है। तो माँ जो है बच्चे को अच्छे से उसकी केयर नहीं कर पाएगी, तो इससे अच्छा क्या है, उसका abortion ही जो है रास्ता है। लेकिन अपने यहाँ जो नर्सें हैं, जो डॉक्टर हैं, वो क्या डरवा करके ज़्यादा पैसा वसूलते हैं, तीन हज़ार चार हज़ार ना, ये सब चीज़ होता है। हम लोगों ने आशाओं से, आंगनवाड़ी वाली दीदियों से ये सब सुना है कि जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की जो होते हैं नर्सें होती हैं, डॉक्टर्स होते हैं, या वो होते हैं, या जो प्राइवेट भी होते हैं, वो भी चाहते हैं जितना ही हो हम लूट लें। क्यों? क्योंकि लड़की फीमेल है, वो तो खुद ही किसी को नहीं बताएगी, डर बस क्या है पैसे देगी। जबकि गवर्नमेंट के हिसाब से फीस केवल बेटा क्या है, सात सौ से आठ सौ रुपये होती है बस। और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र रुपये में तो एक रुपये की पर्ची कटाइए, और एक रुपये की पर्ची कटाने के बाद थोड़ा बहुत जो हमारे पास क्या होता है बेटा, दवाइयाँ दी जाती हैं, इंजेक्शन दी जाती हैं, जैसे आप जानते हैं लोकल एनेस्थीसिया, ताकि पेन वगैरह ना हो, बस उसका पैसा लगता है। लेकिन लोग तीन चार हज़ार रुपये तक क्या है आराम से वसूल लेते हैं। तो आइए देखते हैं हम लोग कि इसीलिए जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको लीगल बना दिया कि ये इलीगल नहीं है, ये हमारे पास कानूनी रूप से वैध है। लेकिन बहुत से देशों में ये क्या है, अब भी बात चल रही है कि इसको हम लीगल बनाएं कि लीगल ना बनाएं, इसको कानूनी तौर पर हम वैध मानें कि क्या है अवैध मानें। क्यों?
ऐसा इसलिए होता है कि इसको सुन लीजिए, इसलिए कि किसी के इमोशंस जुड़े होते हैं, भावनाएं जुड़ी होती हैं कि भाई जो होता है अरे शिशु आ गया तो जो है अब इसको आप abortion नहीं कर सकते, हम नहीं करेंगे। इथिक्स होते हैं, इथिक्स तो मतलब मोरल जो सिद्धांत होते हैं, नैतिकता की बात आ जाती है। हमारे पास कुछ धार्मिक बातें आती आती हैं कि धर्म के हिसाब से क्या होता है, बच्चे को एबॉर्ट नहीं करना चाहिए। तो बहुत सारे देशों में कुछ सोशल हमारे पास सामाजिक वो है, तो ये सारी चीज़ें हैं जो बहुत सारे देशों में अब भी जो होता है इस बात पे बहस चल रही है कि हम MTP को, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी को लीगल करें कि इलीगल करें। मतलब लीगल माने कि क्या है, इलीगल माने। हम इसको जो है छूट दे दें, ये कहें कि हाँ कानूनी रूप से ये सही है, आप करवा सकते हैं कि नहीं करवा सकते हैं। तो जैसे बेटा हमारे इंडिया ना और जो हमारे पास यूरोपियन कंट्रीज हैं, अमेरिका, चाइना, जर्मनी, फ्रांस, जितने भी डेवलप जो होता है देश हैं, वहाँ पे क्या है MTP क्या होता है बेटा, लीगल मानी जाती है। भारत में भी 1971 से ही भारत पहला ऐसा देश है जिसने फैमिली प्लानिंग, जैसे परिवार नियोजन हम लोग कहते हैं, 1951 में ही वो चालू कर दिया था और 1971 में MTP को उसने क्या है लीगल कर दिया कि चिकित्सकीय सगर्भता समापन न, मतलब चिकित्सकीय रूप से आप जो है abortion गर्भपात करवा सकते हैं और ये कोई गलत नहीं है, लेकिन उसकी कुछ कंडीशंस हैं, उसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं आगे। तो आइए देखते हैं बेटा, हमने देखा कि government of India legalised MTP in 1971 with क्या होता है रिस्ट्रिक्ट कंडीशन टू अवॉइड क्या होता है मिसयूज। गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, लीगल तो कर दिया, लेकिन कुछ लोग इसका क्या होने लगे, फ़ायदा उठाने लगे। वो फ़ायदा क्या है, आप जानते हैं एमनियोसेंटेसिस जब करवाया जाता है ना, या आजकल जो सोनोग्राफी होती है अल्ट्रासाउंड, उसमें ये पता चल जाता है कि जो फीटस है, जो एम्ब्रियो है, माँ के गर्भ में जो बच्चा है वो मेल है कि फीमेल है, मतलब वो नर है कि मादा है, वो लड़का है कि लड़की है। तो जब लड़की होती है तो लोग उसका क्या कर देते थे, abortion करवा देते थे, क्योंकि 1971 में से ही ये लीगल माना गया है कि आप abortion करवा सकते हैं। तो गवर्नमेंट ने कुछ क्या रिस्ट्रिक्शन लगा दिए, कुछ रोक लगा दिए, कुछ कंडीशंस लगा दिए कि अगर आपने पहले से लिंग की जांच करवा ली है after the determination of sex, मतलब लिंग का परीक्षण आपने करवा लिया है और उस परीक्षण में फीमेल निकली, जो बच्चा है वो लड़की निकली, तब आप भैया MTP नहीं करवा सकते, न कोई डॉक्टर कर सकता है। डॉक्टर जाएगा 7 साल की जेल के लिए और करवाने वाला भी जाएगा 7 साल के क्या है जेल के लिए, 2 लाख जुर्माने के साथ ना। तो अगर फीटस जो है वो फीमेल है तब आप नहीं करवा सकते हैं, लेकिन कब, जब आपने जांच करवा लिया है, आपने जांच नहीं करवाया है कि लड़का है कि लड़की है ना, और आपके साथ कोई प्रॉब्लम है, तो आप जो होता है MTP, medical termination of pregnancy, मतलब induced abortion जिसे हम कहते हैं प्रेरित क्या होता है या ऐच्छिक क्या गर्भपात करवा सकते हैं।
अब आते हैं बेटा, यही है जो आपको अभी बताए, उन्हीं को हम देखेंगे कि वो कौन-कौन सी कंडीशंस हैं ना जो कि MTP के लिए ज़रूरी है या जिसमें आप MTP करवा सकते हैं। तो बेटा पहला हमारे पास कंडीशंस फॉर MTP क्या होता है, अनवांटेड pregnancy हो। अनवांटेड pregnancy का मतलब कि आप जो होता है माँ बनने की इच्छा आपकी नहीं है ना। माँ बनने की इच्छा का मतलब कि शायद आपको पहले से एक दो बच्चे हैं, आप अब जो है बच्चे नहीं पैदा करना चाहते हैं अभी ना, अभी नहीं करना चाहते हैं या अब नहीं करना चाहते हैं, तब जो होता है आप जो है abortion करवा सकते हैं। तो अनवांटेड का मतलब कि अब ये इस समय जो हमारे पेट में गर्भ में बच्चा है इसको हम चाहते नहीं थे, तो ये कैसे हो गया तब, क्योंकि हमारे पास हमको जो क्वाइटस किए थे, इंटरकोर्स किए थे, उसमें क्या होता है अनप्रोटेक्टेड हमने क्वाइटस किया था। अनप्रोटेक्टेड क्वाइटस का मतलब कि हमने कंडोम का इस्तेमाल से नहीं किया था, तब pregnancy हो गई। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है कि जो हमने बेटा कंट्रासेप्टिव्स का इस्तेमाल किया था, पीछे हमने बहुत सारे कंट्रासेप्टिव्स देखे जिसमें बैरियर मेथड हमारे पास, natural method, barrier method, oral contraceptive pills, IUDs वगैरह, इम्प्लांट्स ना, सर्जिकल्स, ये सारे थे। तो सर्जिकल तो कभी क्या होता है फेल ही नहीं होता है, और बाकी फेल होने के चांसेस होते हैं। और आपने जो है क्या है कंट्रासेप्टिव्स, गर्भ निरोधक उपायों का इस्तेमाल किया था और वो गर्भ निरोधक उपाय फेल हो गया, मतलब उसने अपना काम नहीं किया, तब pregnancy हो गई। भाई आपने जब ये सोचा था कि हम इंटरकोर्स कर रहे हैं, क्वाइटस संभोग कर रहे हैं, और आप ये जानते हैं कि हमने कंडोम्स का इस्तेमाल किया है या हमारी जो फीमेल है उसने कॉपर टी लगवा रखा है या ओरल पिल्स का इस्तेमाल करें, कोई भी विधि आप कर रहे हैं, pregnancy नहीं होगी। और वो pregnancy क्या है हो जाए, आपने जो कंट्रासेप्टिव्स इस्तेमाल किया था वो बेटा क्या है अपना काम ही सही से ना करे, तो क्या होगा फिर अनवांटेड हमारे पास क्या हो जाएगी pregnancy, मतलब अनैच्छिक क्या हो जाएगा, गर्भता हो जाएगी, जिस हम चाह नहीं रहे थे कि प्रेग्नेंट हो, ठीक है। और तीसरी बात क्या हो सकती है कि अगर रेप वगैरह जैसी घटनाएँ हैं ना, उसमें बेटा क्या होता है फीमेल प्रेग्नेंट हो सकती है, क्योंकि जो हमारे पास ओवम होता है, पता चला उसी समय उसका रेप हुआ है जब उसका ओव्यूलेशन हो रहा था, तो ओवम तो ये जानता नहीं कि ये स्पर्म हमारे हस्बैंड का है या हमारे मेल पार्टनर का है या किसी रेपिस्ट का है, ये जो है बॉडी उस चीज़ को नहीं जानती है, तो फर्टिलाइजेशन तो हो सकता है ना, वो फीमेल प्रेग्नेंट हो सकती है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी है कि रेप के बाद जो है जो लड़की है बेचारी वो क्या है या महिला जो है वो प्रेग्नेंट हो गई है, तो अब बच्चे को लेके क्या करेगी वो, ठीक, तो वो बेटा वो abortion क्या है करवा सकती है। तो ये तीनों अनवांटेड प्रेगनेंसीज में आती हैं ना। अनवांटेड प्रेगनेंसीज में ये भी आता है कि आप सभी जानते हैं रोटी कपड़ा मकान और एक हमारे पास जो मेटिंग है, मतलब साथी की तलाश, जिसे हम लोग बेटा इंटरकोर्स क्वाइटस या कॉमन लैंग्वेज में सेक्स कहते हैं, ये सब की ज़रूरत है, चाहे कोई आपको कहे चाहे कोई या ना कहे। हाँ, कुछ लोग जो होता है तीस से चालीस परसेंट इस पर ज़्यादा विशेष ध्यान नहीं देते, तीस से चालीस परसेंट ऐसे होते हैं जो इस पर ज़्यादा फोकस करते हैं ना, तीस से चालीस परसेंट ऐसे होते हैं कि जिनकी उम्र निकल गई होती है तब वो साधु सन्यासी बन जाते हैं, तब दूसरे को ज्ञान ठोकना चालू करते थे, ये नहीं करना चाहिए वो नहीं करना चाहिए, जबकि किए हैं सभी, ना। जैसे मैं अक्सर कहता हूँ, मेरे एक सर का बहुत ही अच्छा शेर है कि कौन कहता है सपने को ना आने दो हृदय में, कौन कहता है सपनों को ना आने दो हृदय में, सभी देखते हैं अपनी जवानी, अपनी उम्र और अपने समय में। तो ये हमारे कानपुर में एक सर थे नितेश प्रताप सिंह, बहुत अच्छी बायोलॉजी पढ़ाते थे, जो है सिंह सर के ही स्टूडेंट थे जिनके हम हैं। तो वो क्या है ये चीज़ें बताते थे। तो क्योंकि देखिए आप ये चीज़ें जानते रहिए, इससे आप वो नहीं हो सकते हैं। एक संसार का नियम है, एक प्रकृति है ना, एक फिजिकल हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि अपने ही जैसे संतान की उत्पत्ति करके जाएं, तो करते सभी हैं। तो लड़की फीमेल जो हमारे पास है वो क्या है, अनमेरिड है, और लड़का भी अनमेरिड हो चाहे नॉन मैरिड हो, तो अगर वो लड़की जो होता है प्रेग्नेंट हो जाती है तो उसको भी क्या होता है बेटा, वो अपना abortion करवा सकती है। इसको भी अनवांटेड हम लोग pregnancy कहते हैं, क्योंकि जो फीमेल है अनमेरिड है तो वो जानबूझ के प्रेग्नेंट तो होगी नहीं, ठीक है, वो गलती बस हो जाती है, तो उसे अनवांटेड क्या है हम लोग pregnancy कहते हैं। तो बेटा वो क्या होता है, अनवांटेड pregnancy हो ना, अनवांटेड pregnancy में लिख रहे हैं कि आइदर ड्यू टू क्या होता है अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स, मतलब असुरक्षित यौन संबंध के द्वारा, या बेटा क्या होता है फेल्योर ऑफ कंट्रासेप्टिव्स, हमारा जो कंट्रासेप्टिव्स गर्भनिरोधक उपाय था वो फेल हो जाता है, तब क्या हो जाता है बेटा हमको अनवांटेड pregnancy, तब आप जो है गर्भपात करवा सकते हैं। इसको हमने बहुत डिटेल में आपको बता दिया। दूसरा अभी बता रहे हैं कि रेप वगैरह जो हमारे पास जैसी घटनाएं हैं ये भी अनवांटेड pregnancy में ही आता है। फीमेल के साथ अगर रेप वगैरह हुआ है तो वो भी क्या होता है बेटा, अगर प्रेग्नेंट हो जाती है तो वो क्या होता है abortion करवा सकती है। तीसरा हमारे पास है बेटा क्या होता है कि अगर माँ, चाहे वो मैरिड हो चाहे अनमेरिड, तो अब माँ बात हो रही है, वो क्या चाहती भी है कि वो प्रेग्नेंट रहे, वो चाहती भी है कि उसका बेबी हो, लेकिन माँ के लिए क्या है हमारे पास क्या है खतरा है pregnancy. बार बार pregnancy होने से शरीर क्या हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है, बीमारियाँ बहुत सारी भी हो जाती हैं, तो शरीर कमज़ोर हो जाता है, तो जो हमारे पास pregnancy ना वो अम्मा के लिए खतरे की घंटी है, और बच्चा जो पल रहा है वो भी क्या होता है बेटा, वो भी खतरे में है। तो ये कहा जाता है कि माँ या बच्चे में से किसी एक की जान को खतरा रहे तब भी आप pregnancy करवा सकते हैं, सॉरी MTP क्या है करवा सकते हैं, या दोनों को क्या है जान का खतरा रहे तब भी क्या है आप MTP करवा सकते हैं। तो ज़्यादातर यही होता है कि अगर माँ को खतरा है या बच्चे को खतरा है, दो में से किसी एक को बचाया जाए तो बच्चे को ही क्या होता है अबॉर्ट कर दिया जाता है, ठीक, क्योंकि वो अभी वो क्या है बेटा इस पृथ्वी पर आया नहीं, उसका जन्म नहीं हुआ है, तो उतना यह इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर माँ ही चली जाएगी तो वो तो मर ही जाएगा।
और बाकी उस माँ के साथ जितनी फैमिली परिवार हैं वो सब भी क्या हो जाते हैं बेटा, एकदम से बेकार हैं, ठीक है। उनकी भी लाइफ बहुत क्या हो जाएगी बेटा, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। तो इसलिए ये किया जाता है कि बच्चे को ही अबॉर्ट कर दें ना, क्योंकि माँ का शरीर अभी इतना तैयार नहीं है कि वो क्या हो बेटा ना, बच्चे का पालन पोषण कर सके नौ महीने तक। छोटी उम्र में भी शादी हो जाती है, फीमेल्स क्या हैं, कमज़ोर हैं, अभी फिजिकली वो क्या होता है बेटा, बॉडी बढ़ गई है लेकिन न मेंटली सही है न उनका स्वास्थ्य सही है, तो अब वो प्रेग्नेंट हैं। अब डॉक्टर जानता है, टेस्ट में ये भी पता चल गया है कि माँ को खतरा है बेटा, जन्म के दौरान समस्याएं हो जाती हैं। हम लोगों ने पीछे पढ़ा है एम क्या होता है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, एम एम आर, मतलब मातृ मृत्यु दर। पहले जब हमारे पास बच्चे पैदा होते थे तो तीस परसेंट महिलाएं तो बच्चे को जन्म देने के दौरान ही मर जाती रही हैं। सोच लो, तीस परसेंट महिलाएं, जितनी pregnancy होती थी उसकी थर्टी परसेंट महिलाएं क्या है, बच्चे को जन्म देने के दौरान ही मर जाती थी, कुछ जन्म देने के बाद मर जाती थी ना। तो इससे अच्छा क्या है कि MTP मतलब pregnancy ही ना कैरी की जाए। अब भाई हस्बैंड वाइफ हैं तो pregnancy तो हो ही सकती है, तो क्या करें, MTP कर दें ना, medical termination of pregnancy, induced abortion, abortion करवा दें, ताकि क्या हो, माँ क्या है, स्वस्थ रहे। तो बच्चे को कोई समस्या हो जो गर्भ में पल रहा है, माँ को कोई समस्या हो ना बेटा, या दोनों को हो, तब भी आप क्या है MTP करवा सकते हैं। पहला क्या है, अनवांटेड pregnancy हो तब करवा सकते हैं। अनवांटेड pregnancy कब हो सकती है बेटा, जब आप अनप्रोटेक्टेड क्या करेंगे, इंटरकोर्स या क्वाइटस, या फेल्योर ऑफ क्या होता है आपका कंट्रासेप्टिव पिल्स, या जो है रेप वगैरह हुआ हो तब बेटा ना। अब हम कहें कि इफ़ pregnancy हार्मफुल हो, pregnancy क्या हो, हार्मफुल हो, इवन क्या होता है फैटल, फैटल मतलब इवन हार्मफुल, और क्या है इवन फैटल मृत्युदायक है, सिर्फ क्या होता है हार्मफुल ही नहीं, मृत्युदायक भी हो सकता है। फॉर क्या है मदर, और क्या है बेटा चाइल्ड, और क्या है बोथ, या तो माता के लिए या बच्चे के लिए या दोनों के लिए खतरनाक हो या मृत्युदायक, इवन फैटल मतलब मृत्युदायक हो, तब आप क्या कर सकते हैं, pregnancy क्या है बेटा हटा सकते हैं, abortion करवा सकते हैं। और हमारे पास एक कंडीशन क्या है कि जो बच्चा माँ के गर्भ में पल रहा है वो शायद पूर्ण रूप से विकसित ना हो ना, हमारे पास उसमें क्या होता है बेटा, जो डेवलपमेंट होते हैं ऑर्गन्स के वो सही से ना बने हो, उसका शायद क्या होता है उसमें क्रोमोसोमल डिसऑर्डर हो, क्योंकि एमिनोसेंटेसिस से पता चल जाता है। क्रोमोसोमल डिसऑर्डर मतलब हमारे पास गुणसूत्रीय विकार, जिसे हम अनुवांशिक क्या होता है जेनेटिक डिसऑर्डर भी कहते हैं। जेनेटिक डिसऑर्डर दो प्रकार के होते हैं, मेंडेलियन डिसऑर्डर और क्या है क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। तो अगर उसमें क्रोमोसोमल डिसऑर्डर वगैरह भी है वो पता चल जाता है, तब भी आप जो होता है बेटा बच्चा विकलांग है या किसी प्रकार का है, पूर्ण रूप से विकसित नहीं हुआ है, तो उसको आप इस पृथ्वी पर लाकर क्या करेंगे, उसके लिए समस्या ही होगी और घर वालों को भी समस्या ही होगी। तो इससे अच्छा है कि उसका जो है abortion करवा दिया जाए। इसीलिए बच्चों पूरी तरीके से खुल के बता रहे हैं कि आप अच्छे से समझिए, यही अवेयरनेस है, यही जागरूकता है।
तो आप जो होता है स्टूडेंट हैं तो आपको पढ़ने तो पढ़ना है। अगर आप ये वीडियो कहाँ पे देख रहे हैं, फेसबुक वगैरह इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं, तब भी आपके लिए ज़रूरी है। आप भले जो है क्या है पढ़ाई ना करते हों, तो जागरूकता क्या है बहुत ज़रूरी है, आपको भी जानकारी होनी चाहिए। तो हम लोग ये देख रहे हैं बेटा एबनॉर्मेलिटीज़ इन क्या है फीटस। अगर जो हमारे पास फीटस मतलब भ्रूण जो बच्चा है उसमें किसी भी प्रकार की एबनॉर्मेलिटी है, वो सही नहीं है, तब बेटा हम क्या है MTP क्या है करवा सकते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने इतना देखा कि MTP होता क्या होता है। MTP बेटा होता है कि गर्भावस्था पूर्ण होने से पहले ऐच्छिक रूप से क्या है गर्भपात करवाने को ही हम लोग चिकित्सकीय सगर्भता समापन मतलब मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी कहते हैं, जिसे हम induced abortion भी कहते हैं। महाराज क्या है induced abortion, इसे लिखा है इंटेंशनली और क्या है वॉलेंट्री। ठीक है, MTP कितना होता है पूरा वर्ल्ड में, 45 से 50 मिलियन, लगभग साढ़े चार से 5 करोड़ लोग क्या है MTP को क्या है बेटा करवाते हैं। हम लोगों ने ये भी देख लिया, ये देखिए यहाँ पे हमारे पास लिखा है। ठीक है, ये कितना होता है, जो टोटल प्रेगनेंसी होती है एक साल में उसका एक बटे पाँचवां हिस्सा होता है। तो मतलब बहुत ही ज़्यादा पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में ये भी मदद करता है। बहुत से देशों में MTP को लीगल माने कि इलीगल माने अभी बहस चल रही है, लेकिन इंडिया में 1971 में 1971 में MTP को लीगल बना दिया गया। किसके साथ? सम रिस्ट्रिक्टेड कंडीशन के साथ, ताकि अवॉइड करें इसका मिसयूज, इसका दुरुपयोग ना हो सके। वो कंडीशंस क्या थी बेटा, अगर अन हमारे पास वांटेड प्रेगनेंसी है, अनवांटेड प्रेगनेंसी चाहे जैसे हुई हो, ठीक है, चाहे आप बेटा क्वाइटस के दौरान क्या है कोई भी प्रिकॉशन ना लिए हो या प्रिकॉशन लिए हो, जिसे या कंट्रासेप्टिव पिल्स या कंट्रासेप्शन, इसी को प्रिकॉशन कहते हैं ना। प्रिकॉशन मतलब आपने सावधानी बरती हो और फिर भी क्या है वो हमारे पास प्रेगनेंसी हो गई हो, तब भी आप क्या है बेटा करवा सकते हैं, और रेप वगैरह हुआ हो तब भी करवा सकते हैं ना। हमारे पास बच्चे के लिए हार्मफुल हो या मदर के लिए हार्मफुल हो या मृत्युदायक हो या दोनों के लिए हार्मफुल हो प्रेगनेंसी, तब भी क्या है MTP करवा सकते हैं ना, और एबनॉर्मलिटी हो बच्चे में तभी MTP करवा सकते हैं। अब बच्चों हम इसका सेकंड पोर्शन पढ़ने वाले हैं, और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो पूरा देखा करिए, इसीलिए हम बार बार चीज़ों को बोलते हैं कि आपको रिवाइज हो जाए, आपको भली भांति अच्छे से याद हो जाए। सिर्फ बेटा जो है आप अगर चीखना चिल्लाना या कॉमेडी करना या केवल आप टाइम वेस्ट करना चाहते हैं तो ठीक है, लेकिन आप एकदम कंसंट्रेट होकर के पढ़ाई करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ, पढ़ने वाले दोस्तों के साथ क्या है शेयर ज़रूर करिए। और एक चीज़ है कि अगर आप कमेंट करके हमारा मनोबल बढ़ाते हैं तो हमको बड़ा अच्छा लगता है, इसलिए आपसे कहते हैं कि कमेंट जो है ज़रूर करिए कि आपको वीडियो कैसी लगी, आपको इससे कौन-कौन से नॉलेज या कौन सी जानकारी क्या है प्राप्त हुई है। तो बच्चों इसका हम सेकंड पोर्शन पढ़ने वाले हैं। सेकंड पोर्शन में हमारे पास ये है सेफ पीरियड फॉर क्या है MTP. अभी तो बोले MTP करवा सकते हैं, abortion करवा सकते हैं, लेकिन कब तक करवा सकते हैं भैया? ऐसा थोड़ी कि जब मन होगा तभी करवा सकते हैं। तो प्रेगनेंसी होती है जब, तो उसके क्या होता है बेटा, तीन महीने के अंदर, तीन महीने के अंदर मतलब बारह सप्ताह, बारह सप्ताह पहला तीन महीना जो होता है जिसे फर्स्ट ट्राइमेस्टर हम लोग कहते हैं ना, तो पहले तीन महीने तक आप जो होता है abortion करवा सकते हैं। MTP बताए हैं, पिल्स वगैरह गोली वगैरह से नहीं, उसमें पूरी तरीके से एम्ब्रियो निकलता नहीं है। अगर वो फंसा भी रह गया थोड़ा सा तो इन्फेक्शन करेगा, फिर लद के जाना पड़ता है महाराज हॉस्पिटल। जो नहीं जानने वाला रहता है वो भी जान जाता है ना। कई माताओं की ऐसी जान जा चुकी है, हाथ पैर टेढ़े हो जाते हैं। इसलिए जो होता है अगर आपको पिल्स के द्वारा जो होता है abortion करवाना है तो आपको अगर पता चल जाता है कि बच्चा चार हफ्ते का हो गया, पाँच हफ्ते का, लगभग डेढ़ महीने के अंदर का हो, तभी वो सही से हो सकता है। बहुत से लोगों में तो वो भी नहीं होता है। तो अगर बेबी आपका डेढ़ महीने का अंदर का है, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जो फीमेल्स सुन रही हैं वो चाहे मैरिड हो चाहे अनमैरिड, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तब हो सकता है कि वो धीरे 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 ख़त्म होता है, लेकिन उसमें पेन वगैरह होगा, तमाम तकलीफ़ें होती हैं। तो भाई इससे अच्छा है कि आप MTP जो है करवाइए। लेकिन डेढ़ महीने के बाद का हो गया तो फिर जो है आप पिल्स वगैरह बिल्कुल उसका सेवन मत करिए। जो पिल्स का मतलब समझ गए ना, इमरजेंसी जो पिल्स आती हैं, अभी पिछली क्लास में हम जो लोग पढ़ाए थे, तो उसका इस्तेमाल नहीं करना है। जो बहत्तर घंटे के अंदर हम कहते हैं खा लेंगे तो उससे pregnancy नहीं होगी, ठीक है। लेकिन बेटा जब pregnancy हो गई, अब जो पिल्स खाई जाती है वो हमारे पास क्या होता है बेटा, वो abortion वाली पिल्स होती है। तो उसको आप डेढ़ महीने के अंदर ही यूज कर सकते हैं। जो फीमेल्स जो है याद रखें, क्योंकि बहुत से खा लेती हैं, मंगा ली भैया से उनसे वही से और खा लें, फिर बेहोश हो जाती हैं, फिर हॉस्पिटल जाना पड़ता है, खर्चा भी होती है और किरकिरी भी होती है। तो पहला जो तीन महीना होता है उसमें आप जो है MTP करवा सकते हैं, सेफ है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तीन महीने के बाद क्या नहीं हो सकता? होता है, लेकिन क्या है वो थोड़ा अनसेफ है। लगभग चार साढ़े चार महीने तक का भी लोग जो है abortion करवा लेते हैं। लेकिन बताया ना कि फिर आपको जो है थोड़ा सा और अपने स्वास्थ्य पे ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि पूरी तरीके से भ्रूण कंप्लीट हो गया था, इंडोमेट्रियम में थोड़ा गर्भता आ गई थी, तमाम चीज़, तो वो कट के निकलेगा तो समस्या होगी, ठीक है। तो ये क्या होता है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक क्या है, सेफ है, सेफ पीरियड फॉर MTP. देखिए लिखा है ना कि MTP के लिए कौन सा जो है होता है समय सही होता है, तो MTP के लिए बच्चों क्या होता है, थर्ड मंथ हमारे तक तक सही माना जाता है। एमटीपीज क्या होता है हमारे पास रिलेटिवली सेफ होता है, सेफ सामान्यतः, रिलेटिवली मतलब सामान्यतः सेफ है ड्यूरिंग क्या है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर। फर्स्ट ट्राइमेस्टर का मतलब थर्ड मंथ तक, कहाँ तक बेटा, थर्ड, थर्ड मंथ तक क्या है, सेफ माना जाता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर, ठीक। और इसमें मतलब अगर वीक में पूछेंगे तो बेटा क्या होता है, बारह सप्ताह, दैट इज़ क्या है, ट्वेल्व वीक ऑफ pregnancy. बारह सप्ताह की जो pregnancy होती है उसे हम लोग क्या बच्चों मानते हैं, सेफ हम मानते हैं, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, अगर तीन महीने से ज़्यादा हो गया तो सेकंड क्या होता है ट्राइमेस्टर। सेकंड ट्राइमेस्टर का मतलब चौथा पाँचवा छठवां महीना। सेकंड ट्राइमेस्टर abortion क्या होता है, मच मोर रिस्कियर। इसमें जैसे जैसे आपका समय बढ़ता जाएगा, चार महीने पाँच महीने, वो क्या होता है बेटा, और रिस्की होने लगता है। तो तीन महीने तक आप जो है एकदम सेफ माना जाता है। ये एग्ज़ाम के लिए है, याद रखिएगा, नहीं तो नॉर्मली लोग चार पाँच महीने में भी करवा देते हैं। लेकिन आपको एग्ज़ाम में यही लिखना है कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर थर्ड मंथ तक, ट्वेल्व वीक तक क्या प्रेगनेंसी अगर हम एबॉर्ट कर रहे हैं तब क्या है बेटा, abortion सेफ माना जाता है। सेकंड ट्राइमेस्टर में ये रिस्की हो जाता है। अब बेटा MTP को कौन कर सकता है? MTP को हम लोग जानते हैं कि पहले जो पुराने ज़माने में होता था कि जो गांव की दाई वगैरह होती रही हैं उन्हीं से जो होता है बेटा MTP करवा दी जाती थी। MTP आप जानते हैं वेजाइना के थ्रू होती है और वेजाइना में जो है हाथ लगा के ना उसको जो है खींच लेते थे एम्ब्रियो को, भ्रूण को पूरे गर्भाशय तक हाथ डाल करके। तो उनके पास न औषधियाँ होती थी, न पेन किलर्स होते थे, ब्लड ज़्यादा फ्लो होने लगता था, ब्लीडिंग ज़्यादा, क्योंकि पूरी इंडोमेट्रियम, पूरा एम्ब्रियो, पूरा जो है प्लेसेंटा बाहर आया तो पेन ज़्यादा होता था, ब्लीडिंग ज़्यादा होती थी। तो बहुत से जो होती हैं फीमेल्स ना, बहुत सारी गर्ल्स क्या मर जाती रही हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी समस्या थी। तो लेकिन अब क्या होता है, हमारे पास क्या होते हैं, एनेस्थीसिया दिया जाता है कि पेन ना हो ना, दर्द ना हो। पूरी तरीके से क्या होता है, क्वालिफाइड डॉक्टर से या क्वालिफाइड नर्स से, जो एक्सपीरियंस नर्स होती हैं। जैसे हम लोग जानते हैं कि छोटा वाला चम्मच नहीं होता है, जैसे बड़ा सा चम्मच जिससे हम लोग सब्जी निकालते हैं, चावल निकालते हैं, तमाम चीज़ छोटे छोटे ना, तो वो ऐसे होता है। उसी को वेजाइना के थ्रू क्या है डाल करके इंडोमेट्रियम की वाल में, अभी हम आपको थोड़ा सा दिखाएंगे यहाँ पे, तो करते हैं, एक मिनट समय दे दीजिए ताकि आप अच्छे से देख लीजिए। तो ऊपर बच्चों हम यहाँ पे देख लिए हैं, थोड़ा सा यहीं पे बनाते हैं। ऐसा है महाराज कि ये यूटेरस है, ये क्या है, गर्भाशय, और यहाँ पे हमारे पास क्या है, ये गर्भाशय मान लिया, और ये इसकी इंडोमेट्रियम है, तमाम चीज़। यहीं पे बेबी हमारे पास ऐसे पूरा लगा हुआ है, चारों तरफ से अब घिर गया है। नीचे क्या है बेटा, हम जानते थे सर्विक्स था और क्या है वेजाइना। तो यहीं से ऐसे क्या है, हम लोग चम्मच डाल करके ठीक क्या कर देते हैं, इसको ऐसे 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 खरोंच देते हैं, ऐसे ऐसे क्या कर देते हैं, ऐसे खरोंच देते हैं और ऐसे निकाल देते हैं बाहर। तो ब्लीडिंग वगैरह होती ही है, भले आपको पेन ना हो, ब्लीडिंग तो होगी ही होगी। तो ब्लीडिंग को फिर रोकने के लिए दवा दी जाती है कि ब्लीडिंग क्या है रुके, तीन चार दिन तक लोग हफ्ते भर दवा भी खाते हैं इस चीज़ का। तो शरीर में एकाएक परिवर्तन हुआ, हार्मोनल डिसबैलेंस हुआ होगा, क्योंकि पहले हार्मोन्स प्रोजेस्टेरोन वगैरह बहुत बन रहा था, क्योंकि बच्चे को प्रोटेक्ट करना है और उसको न्यूट्रिशन देना है, बहुत सारी चीज़ें। अब एकाएक बच्चे ही गायब, अब शरीर कैसे अपने आप को मेंटेन करें उसके लिए दवा दी जाती है। तो इसीलिए जो होता है कि हमेशा और हमेशा जो होता है बेटा, जो MTP है वो डॉक्टर से ही करवाना चाहिए। डॉक्टर का मतलब क्वालिफाइड नर्स हो, एक्सपीरियंस जो नर्स होती हैं वो बड़े अच्छे से करती हैं। बस यही हमारे यहाँ समस्या है कि अगर लोग जान जाते हैं कि आप अनमेरिड हैं और आप दबाव में हैं तो चाहते हैं कि आपसे कितना पैसा खींच लें, ठीक है, बाकी और कोई समस्या नहीं है। पहली बात तो गलती होनी नहीं चाहिए। गलती क्या नहीं होनी चाहिए कि अगर आप किसी के साथ संबंध में हैं, आप मैरिड हैं, तो इतना ध्यान जरूर रखिए कि pregnancy ना हो, ठीक है, मूर्खता वाला काम नहीं करना है, ठीक। बहुत सारे कंट्रासेप्शन मेथड है और सबसे अच्छा मेथड है कि मेल कंडोम का इस्तेमाल करें। और हमने आपको बताया कि 10 से 17 दिन तक जो होता है वो कॉइटस ना करें। हाँ, लेकिन वो फेल हो सकता है कभी भी, इसलिए जो होता है ज़रूरी है कि कंडोम का इस्तेमाल करिए, नहीं तो बाद में ये सब करवाना पड़ेगा जो कि सही नहीं है। तो गांव में दाइयाँ जब करती हैं तो पकड़ के इसे खींच लेती रही हैं, मृत्यु होती है, तमाम चीज़ होती है। जैसे आपने आदित्य पांचोली के बेटे का, सूरज पांचोली का, उसके साथ जो एक हीरोइन आपने निःशब्द में देखी, नाम नहीं याद है, याद ही नहीं आ रहा, वैसे याद आ जाता था। पहली बार किसी हीरोइन का हम नाम भूल गए हैं, बताओ, जब ज़रूरत है। तो क्या होता है, उसने खुद से abortion कर दिया था। खुद से का मतलब कि बेबी को वही बताया ना कि हाथ डाल करके निकाल ले, इतना ब्लीडिंग हुई, इतना ब्लीडिंग हुई, इतना ब्लीड, शायद उसका नाम हिना खान या कोई खान था, निःशब्द में जो लड़की थी जो है चीनी कम में भी अमिताभ बच्चन के साथ थी। हाँ, सूरज पांचोली की क्या हो फीमेल पार्टनर थी, उसकी गर्लफ्रेंड थी, तो वो मर गई। सोचिए, इतने जो होते हैं जो कि बहुत ही अच्छे जो होते हैं एक लेवल पे हैं, जिनका हम लोग लेवल अच्छा मानते हैं कि उनके पास पैसे हैं, तमाम चीज़ें हैं, वो लोग तक जो होता है ये नहीं चाहते हैं कि हम किसी से abortion करवाएं क्योंकि बात लीक हो जाएगी, अच्छा नहीं होगा ना। तो डॉक्टर के पास न जाने की वजह से उसकी मृत्यु हो गई, क्योंकि खुद से अबॉर्ट करना खतरे की घंटी हो सकता है। तो आते हैं हम लोग, तो बेटा क्या होता है, कौन कर सकता है? MTP are perform legally, legally है भैया, लीगल है, संवैधानिक है न, परफॉर्म लीगली बाई क्या होता है, अनक्वालिफाइड अगर है, इलीगल, सॉरी लीगली नहीं बेटा, इलीगल है, तो M T Ps are perform क्या हो, इलीगली बाई क्या होता है, अनक्वालिफाइड क्वैक्स। अनक्वालिफाइड पर हमारे पास जो होते हैं क्वैक मतलब दाई पगार तमाम चीज़ किसी भी नॉर्मल आदमी के पास होता है। तो विच आर क्या होता है बेटा, अनसेफ और मे बी क्या फेटल टू, ये देखो लिखा है फेटल टू, मतलब अगर MTP परफॉर्म की जाती है इलीगली असंवैधानिक रूप से न, क्या है अनक्वालिफाइड क्या होता है क्वेक, हमारे पास क्या होता है अशिक्षित लोगों से, अशिक्षित दाई वगैरह से की जाती है, तो वो क्या हो सकती है बेटा, अनसेफ है, और इतना अनसेफ है कि मृत्यु भी हो सकती है। अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। तो अनक्वालिफाइड से करवाएंगे तब प्रॉब्लम है, तो इसीलिए MTP कौन कर सकता है, क्वालिफाइड डॉक्टर।
ना एक्सपीरियंस नर्स जिसके पास अनुभव है वो कर सकती हैं, ठीक है। तो हम क्या कहें हैं बेटा, यूज़ कर सकती हैं। अब आते हैं कि इफ़ फीमेल हमारे पास ना, इफ़ क्या होता है, foetus found to be female, जो अभी आपको बताए थे। इफ़ क्या होता है, foetus found to be female, अगर जो होता है जो गर्भ में हमारे पास भ्रूण है वो बेटा किसका है, फीमेल का। और आपको कैसे पता चला फीमेल का है, क्योंकि आपने इसका मतलब जांच करवाई है, सेक्स का डिटर्मिनेशन ना, लिंग परीक्षण, भ्रूण की जांच करवाई है और आपको पता चल गया कि वो फीमेल है, तब आप abortion नहीं करवा सकते हैं, तब आप MTP नहीं करवा सकते हैं। फॉलोड बाय MTP ना, अगर फीटस हमारे पास फीमेल है और फॉलोड बाय फीट MTP, मतलब आपने MTP करवाया, इट इज़ टोटली क्या होता है, इलीगल। ये क्या है बेटा, टोटली क्या होता है, इलीगल। तो वही अब कहने वाले हैं कि MTP कौन कर सकता है। MTP बेटा हमारे पास कौन करेगा, क्वालिफाइड डॉक्टर या एक्सपीरियंस्ड क्या होता है, नर्स कर सकती है। तो यहीं पे हम बेटा लिख दे रहे हैं कि MTP perform by, MTP legally क्या है, परफॉर्म बाय, परफॉर्म बाय या डन बाय क्या होता है, डॉक्टर। अब डॉक्टर है तो भैया उसको तो सभी पता है, और डॉक्टर नहीं है, नर्स वगैरह ये सब डॉक्टर वॉक्टर नहीं होते हैं, ठीक है। B pharma, D pharma, nurse, NM, ASHA, anganwadi, भैया ये सब डॉक्टर नहीं होते हैं, ठीक है। जो हमारे पास एनएम वगैरह हैं ना, ये भी डॉक्टर नहीं है, लेकिन उनको, या जो स्टाफ नर्स वो भी डॉक्टर नहीं है, लेकिन क्या होता है हमारे पास स्टाफ नर्स वगैरह को क्या होता है, इतने आप प्रशिक्षण दिया जाता है, क्योंकि नर्स जब वो ट्रेनिंग ले रही थी, 2-3 साल का उनका कोर्स होता है, तो उन्होंने सब कुछ उसमें सीखा था। तो इसीलिए कहा जाता है कि क्वालिफाइड डॉक्टर या क्वालिफाइड नर्स या एक्सपीरियंस नर्स के साथ से आप MTP क्या है करवा सकते हैं। तो बेटा क्या होता है, डॉक्टर या क्या होता है बेटा, एक्सपीरियंस नर्स, नर्स के द्वारा भी हम क्या है करवा सकते हैं। क्या बेटा, नर्स के द्वारा या क्वालिफाइड क्या है डॉक्टर हमारे पास या क्वालिफाइड नर्स के द्वारा भी MTP क्या होता है करवा सकते हैं, वो कर सकता है। तो हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी, क्योंकि सारी चीज़ें मैंने डिटेल में इसको जो है बताई है बेटा, जिस चीज़ पे लोग बात नहीं करते हैं या नहीं करना चाहते हैं, नहीं सुनना, नहीं देखना चाहते हैं, लेकिन सिलेबस में है, सब्जेक्ट में है। और आपको आज क्या है ज़रूरत है कि सेक्स एजुकेशन स्कूलों में बच्चों को बहुत ही अच्छे तरीके से बताया जाए। ये भी सेक्स एजुकेशन का एक पार्ट ही है जो आपको जानना क्या है बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो आपको कैसा लगा आप हमको ये है ज़रूर बताइए। फिर मिलते हैं हम अगली वीडियो पे जो होता है बेटा किसके साथ, S T D, sexually transmitted disease, यौन संचारित रोगों के साथ, कि कौन कौन से हमारे पास रोग हैं और वो कैसे होते हैं, उनसे हम कैसे बच सकते हैं, क्या सावधानियाँ, क्या उपचार हमारे पास होता है। तो बच्चों फिर मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक नमस्ते, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।